लोक जनशक्ति पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष वो खुद को मोदी का हनुमान बताने वाले Chirag Paswan की बात Narendramodi ने मान ली है। जी हाँ, अपने संसदीय क्षेत्र Jamui में Chirag Paswan ने Narendramodi से मांग की थी कि उनके संसदीय क्षेत्र में एफएम रिले radio सेंटर का जो केंद्र है वो खोला जाए। अब इस पर देखिए, प्रधानमंत्री Narendramodi ने Chirag Paswan की बातों को मान लिया है और अब उनके संसदीय क्षेत्र में एक एफएम आकाशवाणी की शुरुआत हो रही है। आपको बता दें कि इसको लेकर के Jamui के लोग सबसे ज़्यादा खुश हैं। वो Chirag Paswan जो है Narendramodi का धन्यवाद करते थकते नहीं नजर आ रहे हैं। आपको बताएं कि Chirag Paswan ने वर्ष 2014 में आ, भारत सरकार से Jamui में एफएम रिले सेंटर खोलने की मांग की थी। अब इस मांग की मंजूरी मिल गई है। प्रधानमंत्री Narendramodi आज 28 अप्रैल को उद्घाटन करेंगे। Jamui की जनता की ओर से Narendramodi को Chirag Paswan ने जो है वो धन्यवाद भी ज्ञापन किया है। आपको बताएं कि Jamui के एकमात्र एफएम स्टेशन का आज प्रधानमंत्री Narendramodi उद्घाटन करने वाले हैं। इसकी दूरी जो है वो 10 किलोमीटर तक की रहेगी। सुबह 6 बजे से रात के 11 बजे तक इसका प्रसारण होगा। Jamui दूरदर्शन प्रसारण के सिकंदरा में शुक्रवार की सुबह साढ़े दस बजे सुबह Jamui जिले का पहला आकाशवाणी fm radio केंद्र का उद्घाटन प्रधानमंत्री Narendramodi के द्वारा आज किया जा रहा है। आकाशवाणी कर्मियों द्वारा इसकी तैयारी जोर शोर से की गई है। बता दें कि देश में radio connectivity को बढ़ावा देने के लिए 100 वाट के 91 एफएम केंद्रों का उद्घाटन प्रधानमंत्री Narendramodi करने वाले हैं, जिसमें सिकंदरा दूरदर्शन प्रसारण केंद्र में एफएम केंद्र का उद्घाटन किया जाएगा। एफएम केंद्र पर जाने के लिए नगर पंचायत की ओर से मुख्य पार्षद के द्वारा सड़कों की साफ सफाई एवं कीचड़नुमा स्थानों पर मिट्टी डाला गया है। वहीं उद्घाटन के अवसर पर कई प्रतिनिधि एवं शहर के माननीय लोग उपस्थित होंगे। आपको बताएं कि यह केंद्र 100 वाट एफएम फ्रीक्वेंसी 101 मेगाहर्ट्ज पर उपलब्ध होगा। इस पर विविध भारती के कार्यक्रम सुबह 6 बजे से रात के 11 बजे तक fm radio और मोबाइल पर भी सुना जा सकेगा। इस केंद्र से लगभग 10 किलोमीटर की दूरी तक के लोग ज्ञानवर्धक एवं मनोरंजन कार्यक्रमों का लुत्फ उठा सकते हैं। <clears throat> वहीं जिले का पहला fm radio स्टेशन का उद्घाटन को लेकर सिकंदराबाद के स्थानीय खासकर युवाओं में काफ़ी ज़्यादा उत्साह देखने को मिला है। वहीं स्थानीय नंदलाल गुप्ता, चंदन कुमार इत्यादि लोगों ने बताया कि इससे उद्घाटन होने से जो है वो Jamui का नाम रोशन हो रहा है और साथ ही साथ प्रधानमंत्री ने जिस तरीके से बात मानी है Chirag Paswan की, उसको लेकर के भी लोग सबसे ज़्यादा जो हैं वो खुश हैं। Chirag Paswan के Jamui सहित Bihar के नौ नए एफएम ट्रांस ट्रांसमीटर का आज उद्घाटन होने वाला है। बांका, सिकंदराबाद, नवादा, बेगूसराय, शेखपुरा, कटिहार, बक्सर और लखीसराय में स्थापित किए जाएंगे, जहां पर आज प्रधानमंत्री Narendramodi के द्वारा एफएम कनेक्टिविटी को बढ़ावा देने के लिए इसका उद्घाटन किया जा रहा है। तो प्रधानमंत्री Narendramodi ने अपने हनुमान की बात मान ली है और उनके संसदीय क्षेत्र Jamui में fm radio का आज उद्घाटन करने वाले हैं। सुबह छः बजे से शुरू होकर रात के ग्यारह बजे तक ये प्रसारण Jamui के और Jamui के 10 किलोमीटर के अंदर तक के लोगों को सुनाई देगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपको क्या लगता है अपनी राय कमेंट सेक्शन में रखिए। जुड़े रहिए हमारे चैनल The Bihar Top के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।